हेलो फ्रेंड्स, मैं Dipankar, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, अगर आप बहुत ही ब्राइट सनी डेज में बर्ड या wildlife filming के लिए बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में कोई compact light weight camera monitor buy करने के लिए सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा feelworld F5 Pro X 5.5 inch camera field monitor का, क्योंकि प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये बहुत ही अफोर्डेबल होने के साथ साथ फिल्मिंग या videography के लिए रिक्वायर्ड सारे प्रो फीचर्स इसमें आपको देखने को मिल जाता है। सो वीडियो से आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। The Feelworld F5 Pro X is a must-have tool for wildlife filmmakers. Its 5.5-inch screen with a bright 1600 nits makes it easy to see in harsh sunlight so that you won't miss any action. The 4K HDMI input ensures you are working with high quality footage, while the full HD resolution provides crisp, clear images that showcase the beauty of nature. The IPS panel guarantees accurate colors and wide viewing angles, perfect for tracking moving subjects. The touchscreen response is fantastic and it allows to quick adjustments essential when filming unpredictable wildlife. So box के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है वो पहले देख लेते हैं। एंड ये monitor बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस होने के बाद भी इसके बॉक्स के अंदर आपको सारे रिक्वायर्ड इंपॉर्टेंट एसेसरी बिल्कुल फ्री में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। First of all I am totally impressed by this beautiful Feelworld hard case, जिसके अंदर हमें monitor एंड उसके सारे एसेसरीज देखने को मिलता है। यहाँ पे इस केस के अंदर सबसे पहले हमें जो चीज़ देखने को मिलता है वो है Feelworld N P F seven fifty battery. Generally most of the budget monitor के साथ कोई भी ब्रांड बैटरी प्रोवाइड नहीं करता है, बैटरी को आपको अलग से खरीदना पड़ता है, पर यहाँ पे feelworld ने बैटरी को प्रोवाइड किया है। So thank you Feelworld for that. So यहाँ पे ये जो बैटरी है वो 7.4 वोल्ट एंड 4400 एम एच का है। एंड यहाँ पे आप इस बटन को प्रेस करके इसमें कितना चार्ज है वो एलईडी इंडिकेशन के साथ आप चेकआउट कर पाएंगे। यहाँ पे आपको बैटरी के बॉक्स में आपको USB A to type C cable देखने को मिलता है, जिसको यूज करके आप इस बैटरी को चार्ज कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको एक बैटरी को यूज करने के लिए एक यूजर मैनुअल भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद बॉक्स में आपको देखने को मिलता है एक मेटल का टिल्ट आर्म, जिसको यूज करके आप इस monitor को आपके camera सेटअप के ऊपर माउंट कर पाएंगे। इसके बाद आपको बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलता है एक good quality HDMI to micro HDMI cable. Most of the modern flagship camera में HDMI type A port रहता है। सो अगर आपके camera में माइक्रो HDMI port नहीं है तो आपको अलग से HDMI to HDMI cable या HDMI type A to type A cable आपको अलग से बाय करना पड़ेगा या फिर आपको एडाप्टर बाय करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक सनशेड ब्रैकेट। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक डिसअसेंबल रेंज। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक USB A to type C OTG cable, जिसको यूज करके आप आपके कस्टम थ्री डी लाट्स को पेन ड्राइव से या हार्ड ड्राइव से monitor में इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ये सनसेट, जिसको आप उस दिया गया ब्रैकेट के मदद से monitor के ऊपर माउंट करके बहुत ही ब्राइट सनी डेज में बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी पा सकते हैं। एंड फाइनली यहाँ पे आपको देखने को मिलता है feelworld F five pro X five point five inch full H D monitor, जो कि बहुत ही compact and light weight design है एंड ये बहुत ही पोर्टेबल है। कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट होने के साथ साथ monitor का जो डिज़ाइन है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस किया। The monitor is made of very high quality plastic material and budget price point के हिसाब से ये monitor आपको बहुत ही प्रीमियम फील होगा। monitor के अपर साइड में आपको देखने को मिलता है F1, F2, F3 custom buttons, जिसको आप आपके हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं एंड आपके प्रेफर्ड जो फंक्शन है वो आप यहाँ पे असाइन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक टच बटन, जिसको आप प्रेस करके टच फंक्शन को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक मेनू बटन, जिसको प्रेस करके आप मेनू को ओपन कर सकते हैं एंड उसके बाद अप डाउन बटन्स आपको देखने को मिलता है, जिसको यूज़ करके आप मेनू को नेविगेट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको एक एग्जिट बटन या पावर ऑन ऑफ बटन भी देखने को मिल जाता है। सेंटर में आपको देखने को मिलता है एक one fourth inch thread hole. Monitor के लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिलता है एक H D M I in, H D M I out, और आपको यहाँ पे देखने को मिलता है एक 12 वोल्ट डीसी इनपुट, जिसको आप अगर इंडोर कंडीशन में हो एंड अगर आपके पास पावर एडाप्टर है तो आप इससे भी monitor को पावर दे सकते हैं। monitor के नीचे की तरफ आपको देखने को मिलता है एक 8.4 वोल्ट डीसी आउटपुट, एक वन फोर्थ थ्रेड होल, एक हेडफोन जैक ऑडियो को मॉनिटर करने के लिए एंड एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट, जिसको यूज़ करके आप पावर बैंक से इस monitor को पावर भी दे सकते हैं एंड इस टाइप सी पोर्ट को यूज़ करके आप आपके कस्टम थ्री डी लाट्स को भी monitor में इंपोर्ट कर सकते हैं। monitor के राइट साइड में आपको देखने को मिलता है अगेन एक वन फोर्थ थ्रेड होल, जिसको यूज़ करके जो प्रोवाइड टिल्ट आर्म है उसको आप यहाँ पे आप माउंट कर पाएंगे। monitor के पीछे की तरफ आपको देखने को मिलता है एक Sony F nine seventy battery slot, जिसको आप प्रोवाइडेड बैटरी को यूज़ करके आप इसको पावर भी दे सकते हैं। एंड यहाँ पे आपका external equipment like external wireless transmission, LED lights, video converter या कोई भी अदर एसेसरीज को आप यहाँ पे माउंट कर सकते हैं एंड एफ नाइन सेवेंटी बैटरी से उसको आप पावर दे सकते हैं। As I said, the touch response is fantastic and I am totally impressed by its user-friendly menu system. Monitor में आप डबल टैप करके यहाँ पे आप मेनू को या ऑप्शन को एक्सेस कर पाएंगे एंड यहाँ पे आपको 5 मेन मेनू एंड उसके अंदर बहुत सारा सब मेनूज देखने को मिल जाता है एंड यहाँ पे आपको बहुत सारा फिल्मिंग एंड videography के लिए प्रो फीचर्स आपको देखने को मिलता है। पर यहाँ पे जो खास बात है, आप नीचे से अगर स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पे जो जो सारे मेन ऑप्शंस है उसका क्विक एक्सेस आप यहाँ से पा सकते हैं एंड उन एक एक ऑप्शन को आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। सो, इसके अंदर जो जो सारे फीचर्स एंड ऑप्शंस हैं, अगर मैं इस वीडियो में सारे फीचर्स को एक्सप्लेन करने जाऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा एंड इसलिए मैं इन सारे फीचर्स में से आपको एक बार गो थ्रू कराता हूँ। पहले मेनू के अंदर जो ऑप्शन है वो है असिस्ट एंड असिस्ट के अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऑल वेव्स एंड अगर आप इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे सारे वेव फॉर्म्स, वेक्टर, हिस्टोग्राम कुछ यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। इसके बाद आपको देखने को मिल रहा है वेव फॉर्म, उसके बाद vector, histogram, focus assist, embedded audio, over exposure, check field, false colour and आप इन सारे एक एक ऑप्शंस के अंदर या एक एक फीचर्स के अंदर जाके आप इसको आपके हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं एंड इन सारे ऑप्शंस के पोजीशन को आप आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको देखने को मिल रहा है मार्कर मेनू एंड इसके अंदर जो फर्स्ट ऑप्शन है ग्रिड एंड ग्रिड के अंदर भी आपको बहुत सारे ग्रिड्स के ऑप्शंस मिल जाता है एंड आप रो कॉलम भी आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं एंड ग्रिड के जो कलर्स है वो भी आप आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। मार्कर मेनू में जो सेकेंड ऑप्शन है वो है सेव फ्रेम्स एंड यहाँ पे भी आप सेव फ्रेम्स को 80%, 85%, 90%, 93% या आपके हिसाब से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं एंड यहाँ पे भी आप कलर को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जो थर्ड ऑप्शन है वो है सेंटर मार्कर एंड इसको भी आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं एंड इसका कलर भी आप आपके हिसाब से सेट कर सकते हैं। एंड जो फोर्थ ऑप्शन है मार्कर मेनू में वो है रेशियो मार्कर एंड इसको आप ऑन करके भी आप जो monitor का एस्पेक्ट रेशियो है वो आप आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं एंड यहाँ पे आप कलर को भी आपके हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। जो थर्ड मेनू है वो है इमेज एंड इसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है can mode, aspect ratio, anamorphic. So अगर आप एनामॉर्फिक लेंस को यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे आके आप डिस्क्वीज कर सकते हैं। यहाँ पे जो इमेज फ्लिप का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जूम मोड में भी आप आपके हिसाब से जूम को कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे इमेज फ्रीज का ऑप्शन है एंड पी टू पी का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जो यहाँ पे फोर्थ मेनू है वो है यूजर ऑप्शन एंड इसके अंदर आपको अलर्ट ऑप्शन देखने को मिल रहा है एंड यहाँ पे भी आपको कुछ अलर्ट्स देखने को मिल रहा है एंड आप आपके जो लॉट है उसको आप पेन ड्राइव से monitor में इंपोर्ट करके लाइव लट रिजल्ट आप यहाँ पे देख पाएंगे ड्यूरिंग फिल्मिंग। इसके बाद यहाँ पे आपको एचडीआर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे डिस्प्ले एडजस्टमेंट में आपको backlight, brightness, contrast, saturation, tint को कंट्रोल करने का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद कलर एडजस्टमेंट में भी आप कलर को एडजस्ट करके monitor को आप कैलिब्रेट कर सकते हैं। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है शॉर्टकट कीज। तो यहाँ पे आके आप जो monitor के ऊपर में थ्री कस्टम बटन्स है उसको आप आपके हिसाब से कस्टमाइज़ करके जो आपका रिक्वायर्ड फंक्शन है वहाँ पे आप उसको असाइन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लेफ्ट राइट की सेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मेनू के अंदर सबसे लास्ट सिस्टम मेनू आपको देखने को मिल रहा है एंड इसके अंदर जो फर्स्ट ऑप्शन है यूज़र स्विच, तो यहाँ पे आप चार डिफरेंट सेट्स ऑफ सेटिंग्स को आप सेव करके फॉर डिफरेंट पर्पस में या फॉर डिफरेंट यूजर्स के लिए आप यहाँ पे सेट करके रख सकते हैं। यहाँ पे आप लैंग्वेज को आपके हिसाब से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे ओ एस डी सेटिंग्स भी आप यहाँ पे आपके हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे एडिट सेटिंग्स का ऑप्शन है, वॉल्यूम का ऑप्शन है, पावर सेटिंग्स का ऑप्शन है। रीसेट करके आप सारे सेटिंग्स को रीसेट करके फैक्ट्री डिफॉल्ट में सेट कर सकते हैं। एंड लास्ट में आपको यहाँ पे फर्मवेयर अपडेट का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही बजट रेंज में ये monitor, आप अगर किसी भी टाइप के वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो तो आप आई थिंक ये monitor को बाई कर सकते हो। अगर आप इस monitor को बाई करना चाहते हो तो मैंने सारे बाइंग लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस लिंक्स पे जाके इस monitor को बाई कर सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा उसका फीडबैक्स नीचे कमेंट पे जरूर देना। अगर आपका कोई भी सवाल है आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है किसी और वीडियो में।